वीणा पुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकांश दधतीं पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां। परम विदुषी डॉक्टर प्रेमलता जी और वीणा रहस्य विद उस्ताद असद अली खान साहब और विद्वज्जनों और मेरे सारस्वत सुहृदजनों, आज मेरे सोदाहरण अभिभाषण का विषय है शास्त्र एंड प्रयोग इन म्यूजिक। संगीत में शास्त्र और प्रयोग। अगर हम भगवती सरस्वती का ध्यान करें तो प्रथम दर्शन ही हमें ये मालूम पड़ता है कि वे हैं वीणा पुस्तक धारिणी, यानी कि शास्त्र और शास्त्र चिंतन और प्रयोग, क्रिया और सिद्धि। तो इसमें वीणा का नाम पहले आता है। तो पहले तो कोई विद्या, कोई कला प्रसृत होती है, फिर उसका शास्त्र बनता है, उसके ऊपर चिंतन होता है और फिर आगे चलकर शास्त्र और प्रयोग दोनों साथ में चलते हैं। तो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय केंद्र की मैं हृदय से आभारी हूँ कि इस मौलिक विषय पर थोड़ी सी चर्चा करने का आज मुझे सुअवसर उन्होंने दिया है। अब जैसे कि कोई नई बात तो नहीं कहती हूँ, शास्त्र और प्रयोग किसी भी विद्या के और किसी भी शिल्प के, कला के, योग के दो अनिवार्य और परस्पर जुड़े हुए पहलू हैं। और शास्त्र तो किसी विद्या का, किसी कला का, किसी शिल्प का होगा और प्रयोग भी उसी का होगा। तो आपस में तो कोई अभिन्न अंतरंग संयोग होना ही चाहिए। कभी-कभी मुझे लगता है कि शास्त्र और प्रयोग ये जो दो धाराएं हैं, दो बहनें जैसी प्रतीत होती हैं। ऐसा लगता है कि उनका मूल, उनका उद्गम एक ही है और मूलतः वे मिली हुई हैं। फिर अपने अपने मार्ग पर चलती हैं। मिलती तो है ही, मिली हुई हैं, पर कभी परस्पर अलग हो जाती है, आपस में लड़ती भी है और फिर कैसे फिर आपस में समझौता होता रहता है। तो कोई क्रांतदर्शी मनीषी दोनों का अवलोकन करके दोनों में सामंजस्य बिठाता है और फिर अपना क्रम चलता रहता है। और ये भी है शास्त्र का सिद्धांत ही बना हुआ है, जो कि मैं आगे चलकर कहूँगी। तो शास्त्र और प्रयोग या कवि कर्म, इनके आपसी संबंध को दर्शाने वाला एक सुंदर अधिकृत विधान मैं प्रस्तुत कर रही हूँ। अब भगवती सरस्वती का प्रकाश तो सब कुछ है ही। ये बताया है कि द्वे वर्तमनी दो मार्ग हैं, गिराम देव्याः, गिराम देवी, वाग्देवी भगवती सरस्वती के दो मार्ग हैं। वो कौन से दो मार्ग हैं? शास्त्रम, एक तो शास्त्र है, दूसरा है कवि कर्म। कवि कर्म यानी कि सृजनशील कला का, सुंदरता का निर्माण, ये कवि कर्म है। केवल काव्य नहीं बल्कि किसी भी सृजनशील कला में ये कवि कर्म ही लागू होता है। अब ये जो शास्त्र और कवि कर्म है, इनमें से शास्त्र कहाँ से उद्भूत होता है? तो कहा है कि प्रज्ञा, मराठी में हम प्रज्ञा कहते हैं, प्रज्ञा के द्वारा शास्त्र उद्भूत होता है और प्रतिभा के द्वारा सृजनशील कला कवि कर्म उद्भूत होता है। तो कौन से दो हुए? प्रज्ञा और प्रतिभा। और प्रज्ञा और प्रतिभा का फिर आपस में क्या संबंध है? प्रज्ञा के भी घटक एक स्थान पर बताए गए हैं, वो हैं स्मृति, मति और बुद्धि। तो स्मृति को कहा है स्मृतिर्व्यतीत विषया। पहले जो कोई चीज हो गई है उसी की तो स्मृति या स्मरण होता है, तो ये भूतकाल से संबंधित है। और मति ही आगामी गोचरा, मति के बारे में कहा है कि उसे हमें आने वाली वस्तु का, आने वाली घटना का या आने वाली स्थिति का आभास मति के द्वारा होता है। और बुद्धि यानी मति हो गई भविष्यत काल, और बुद्धि के लिए कहा है बुद्धिस्तु तात्कालिकी मता, यानी प्रेजेंट, वर्तमान। सो भूत भविष्यत वर्तमान तीनों ही हैं। और प्रज्ञा या प्रज्ञा को कहा है वो त्रैकालिकी, भूत भविष्य वर्तमान सबको आकलन करने वाली है प्रज्ञा। अब टोटली हम इसको इंटेलेक्ट कहेंगे एक हिसाब से, तो वो है प्रज्ञा। उसके प्रकाश में सब कुछ चिंतन और कार्य होता है। और प्रतिभा क्या वस्तु है फिर? प्रतिभा भी प्रज्ञा का ही एक विशेष है, जिसमें एक विशेष क्षमता बताई गई है। वो क्या क्षमता है? अपूर्व वस्तु निर्माण क्षमा प्रज्ञा प्रतिभा स्मृता। जो वस्तु पहले नहीं है उसको, यानी नवीन वस्तु को निर्माण करने की जो क्षमता, जो शक्ति है, वो है प्रतिभा। और उसमें भी, उसमें ही नवनवोन्मेषशालिनी, नवीन नवीन उन्मेष उसमें आते रहते हैं। तो ये जो नवनिर्माण की शक्ति है वो है प्रतिभा। तो प्रतिभा के आधार पर और प्रतिभा के ही बल पर कोई नवीन उद्भावना होती है। यानी कहा है कि सभी नवीन उद्भावना प्रतिभा के द्वारा होती है। उनमें से फिर हर एक नवीन उद्भावना में प्रतिभा का ही प्रकाश है। जैसे संगीत, काव्य, नाट्य, शिल्प और अन्य कलाएं। तो इस प्रकार से बल्कि ये कहते हैं कि जो विज्ञान में भी नई उद्भावनाएं और नवीन हम देखते हैं वो भी प्रतिभा का ही प्रकाश है। तो ये प्रतिभा का प्रकाश है। और चूंकि वाग्देवी सरस्वती ये तो ब्रह्मन की शक्ति है, तो जो ब्रह्मन का प्रकाश है वही भगवती सरस्वती के द्वारा और किंचित, अब मनुष्य को बड़ी पूरी मात्रा में तो नहीं, किंचित कर्तृत्व लक्षणा, उसी का थोड़ा कण मात्र प्रकाश हमारे मनुष्य को मिला है और उसके द्वारा हमारे सब सुंदरता का निर्माण, भव्यता का निर्माण और आनंददायिनी सब कुछ कलाओं का निर्माण प्रतिभा के <clears throat> द्वारा होता है। तो अब हम ये सोचने जा रहे हैं कि इन दोनों का आपस में इतना निकट का संबंध है और तब भी हम लोग कई बार ये नहीं सोचते हैं कि जो प्रयोग करने वाले हैं वो शास्त्र के ऊपर नाक चढ़ाते अरे हमें इस शास्त्र से क्या देना लेना है, हम तो प्रयोगशील क्रिया सिद्ध कलाकार हैं। तो आपका प्रयोग और आपकी क्रिया ये तो कौन से शास्त्र के सिद्धांतों पर कैसे आधारित है, जरा अगर हम देखें तो इतना हमारा मन प्रसन्न होगा कि हम सोचेंगे कि हमारे प्रयोग के पीछे कितनी महान गरिमा है और कितना प्रकाश है। वरना तो हम अपने चल रहे हैं, कर रहे हैं प्रयोग, तो उसके भी शास्त्र का आधार। अब किसी ने कहा आखिर शास्त्र है क्या, क्या करता है वो? तो कहा है कि शास्त्र क्या करता है, शिष्यते अनेन, शास्त्र के द्वारा हमें शिक्षा दी जाती है। यानी जो भी हम प्रयोग करना चाहते हैं उसके बारे में हमें उसके सिद्धांतों का ज्ञान, प्रविधियों का ज्ञान और सब कुछ प्रकार का ज्ञान और बहुत उसके दायरे भी हो सकते हैं। इस प्रकार से हमें वो मिलता है, इसके द्वारा शिक्षा मिलती है। और एक अनुशासन, एक मार्ग ऐसा होता है, शासनात् त्रायते, वो ऐसा अनुशासन शास्त्र हमें देता है और विषय वस्तु को ले आकर उसके साथ लक्षण बनाकर और सब कुछ प्रविधियों का और सब कुछ ये बनाकर शास्त्र हमें मार्ग दिखाता है और शास्त्र हमारी रक्षा करता है। और नहीं तो मालूम नहीं हम कहाँ बैठ जाएंगे, ऐसा मुझे लगता है कभी कभी। तो प्राचीन काल से ही भारतीय संगीत में विशुद्ध सैद्धांतिक स्तर पर फिर प्रयोग से जुड़े हुए प्राणभूत आधारभूत सिद्धांतों और लक्षणों नियमों को लेकर और फिर क्रियात्मक प्रविधि और सामग्री को लेकर भी ऐसे सभी आयामों पर गंभीर शास्त्र चिंतन चिंतन होता चला आया है। फिर कुछ परिवर्तन चले आए हैं होते। अब मनुष्य की जो सृजनशीलता है नवीन नवीन तो निर्माण करने ही वाली है और परिवर्तन भी होते चले आए हैं, परंतु साथ साथ ही कुछ ऐसे शाश्वत सनातन तत्व भी रहे हैं जो आज के संगीत शास्त्र पर भी लागू हैं। तो इसीलिए हम प्राचीन संगीत से जुड़े हुए हैं। ये नहीं हम कि वो अलग था और हम तो बिल्कुल एकदम अलग हुए, ऐसी बात नहीं है। तो इन्हीं के द्वारा हम जुड़े हुए हैं। और मैंने सोचा है कि मैं ऐसे कुछ मौलिक पहलुओं और परिभाषाओं को प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगी।
और इसी दृष्टि से मनीषी का वचन है कि सर्वस्य लोचनम शास्त्रम। शास्त्र जो है वो किसी भी प्रविधि का, किसी वस्तु का एक लोचन यानी आंख है जो हमें दृष्टि प्रदान करती है, जिसके द्वारा हम देख सकते हैं। और यस्य नास्ति, जिसको वो लोचन नहीं है उसको आप अंध एव सहा, एक हिसाब से उसको आप अंध ही मानो, इस प्रकार से कहा गया है। तो अब मैं इस शास्त्र रूपी पथ प्रदर्शक प्रकाश पुंज की विनम्र वंदना करती हूँ। और इस प्रकार से हम अगर शास्त्र के पास जाएं, और शास्त्र के भी हर एक चीज हर एक के लिए नहीं है, पर किसी विशिष्ट प्रयोगकर्ता के लिए या किसी साधक के लिए जो कुछ उसके लिए अनुकूल शास्त्र में जो है, उस पहलू को लेकर उसको प्रकाश मिल सकता है। तो इसीलिए मैं तो ये आग्रह करूंगी कि हम शास्त्र के निकट जाने की अपनी अपनी विधा में अपने अपने स्थान पर रहते हुए हम उसका प्रयास करते रहें। और ये कोई अभी नई समस्या उपस्थित हुई है ऐसा भी नहीं है। हम पुराने काल में भी ये देखते हैं कि शिकायत होती रहती है, नहीं शास्त्रवित् वेत्ति कर्म। शास्त्र का जो जानने वाला है वो क्रिया और कर्म की उतनी जानकारी उसको नहीं है। और नहीं शास्त्रम वेत्ति कर्मवित्, जो प्रयोगशील कलाकार हाँ प्रयोगशील व्यक्ति है वो शास्त्र नहीं जानता। तो दोनों का आपस में मिलना और दोनों के प्रकाश से दो आपस में प्रकाश और मार्ग का लाभ करना यह कितना आवश्यक है। और यही कहा है कि जो दोनों जानता है वो ही सच्चा विद्वान वित्त ऐसा होता है। तो इस प्रकार से शास्त्र योग प्रयोग कैसे जुड़े हुए हैं ये हम लोगों ने देखा। अब मैं बहुत ही थोड़े यानी मौलिक ऐसी परिभाषाओं को लेकर, और कोई नई बात तो उसमें होगी नहीं, पर हम देख सकते हैं कि उनका कितना महत्व प्राचीन काल से चला आया है और आज भी हमारे लिए कितना महत्व है। तो महज हम एक उसको जो फॉर्मेलिटी करके अच्छा उसको याद करने, कर लिया, स्वर क्या है, कितने हैं, वर्ण, हाँ देख लिया, पर उसके बारे में हम कितना उसका महत्व है और कितना दायरा है उनका, ये हम अगर सोचें तो फिर हमारा ही बहुत लाभ हमें प्रकाश मिलेगा। अब मैं प्राचीन भारतीय परिवेश में संगीत को गांधर्वम करके संबोधित किया गया है। गांधर्वम के भी दो पक्ष, दो पहलू हैं। हम तो सामान्य रीति से इसी परिवेश में सामान्य गांधर्वम यानी गान वादम, गाना और बजाना, दोनों का समावेश इसमें रहा है। वोकल एंड इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक, इन दोनों का। और इसमें का कहा है, इनके तीन घटक घटक जो भरत मुनि ने बताए हैं, आज भी वो मौजूद हैं, उपस्थित हैं। वो क्या है? स्वर ताल पदात्मकम। स्वर, ताल और पद, ये तीन घटक संगीत के बताए हैं। अब इनमें से स्वर का स्थान पहले है। क्यों स्वर का स्थान पहले है? स्वर यानी मेलोडी की वस्तु मौलिक रीति से संगीत की जो नाद ध्वनि जो स्वर है वही है। अब उसी को आकृति और आकार देने के लिए और सुंदर वस्तु बनाने के लिए, कलाकृति बनाने के लिए फिर लय और ताल, उनका महत्व है। तो लय और ताल ये के संगीत के घटक हैं। तीसरा घटक हमारे यहाँ पद बताया है, उसका भी माना हुआ ऐसा स्थान संगीत में है। पर पद हम ये कहेंगे कि केवल संगीत का घटक नहीं है, उसका अपना एक विशाल दायरा है। वो वांग्मय, साहित्य और भाषा इसमें है, पर संगीत में उसका तो स्वरताल पदात्मकम। अब इसका हम करते हैं फिर थोड़ी स्वर की परिभाषा और फिर स्वर, स्वरोद्देश यानी स्वरांश जो है और स्वर का प्रपंच है उसके बारे में थोड़ी बात करें, और फिर लय और ताल और फिर उन सबका संयोग कैसे होकर फिर संगीत बनता है। तो ऐसा थोड़े थोड़े इसमें हम विचार करेंगे, कोई सिलसिलेवार ऐसा कुछ नहीं, पर कुछ मौलिक। और स्वर जो पहले बताएंगे, सात स्वर हैं। षड्ज ऋषभ गांधार मध्यम पंचम धैवत निषाद। ये तीन प्रकार, ये सात स्वर हमारे संगीत के मानो बुनियाद है। अब कोई पूछेगा कि ये स्वर क्या है? इतनी बड़ी ध्वनि और नाद की दुनिया है, तो सभी इतनी बड़ी दुनिया में सभी संगीत के लिए उपयोगी है? जी नहीं। स्वर एक विशिष्ट लक्षणों से युक्त ऐसा जो ध्वनि है, ऐसी जो ध्वनि है, उसी को हम स्वर कहेंगे। स्वर शब्द भाषा में भी है। स्वर यानी जिसको हम कहते हैं वॉवेल, स्वर और व्यंजन भाषा में आते हैं, तो उसमें भाषा की दृष्टि से स्वयं राजते, जो अपने आप में प्रकाशित अभिव्यक्त होता है, वो तो स्वर है। और बाकी के क ख ग वगैरह इत्यादि जो व्यंजन है वो अपने आप में अभिव्यक्त प्रकाशित नहीं हो सकते हैं, उनको तो स्वर की सहायता चाहिए ही। तो ये जो स्वर का विशेष गुण है स्वयं राजते, ये संगीत में भी है कि उसमें अपने आप प्रकाशन करने की शक्ति है, पर केवल इतना पर्याप्त नहीं है। संगीत की दृष्टि से कोई भाषा का स्वर या वॉवेल वही संगीत का स्वर बन जाएगा, ऐसा नहीं है। <clears throat> तो संगीत के परिप्रेक्ष्य में फिर स्वर का क्या लक्षण होगा? इसलिए चलते चलते हमें और श्रुति और स्वर में फर्क क्या है और कहाँ से स्वर का की उद्भावना होती है, बड़ी बड़ी चर्चाएं हुई। पर पहले मुझे ये अभिनव गुप्त का इतना अच्छा लगा कि बहुत लोग कोई ये कहते हैं, कोई वह कहते हैं। वयम तो यानी हम तो भाई ये कहेंगे कि श्रुति के नंतर जो के आघात के नंतर जो कुछ ध्वनि निकलती है उससे प्रभावित अनुरणनात्मक जो है स्निग्ध मधुर ध्वनि, उसी को भाई हम स्वर कहेंगे। तो इतना निश्चय उनके अनुभव के ऊपर वो परिभाषा बनी और उसके बाद हमें संगीत रत्नाकर में वो परिभाषा मिलती है कि श्रुत्यनंतर भावी, श्रुति के बाद जो उत्पन्न यानी होता है, स्निग्ध यानी रुक्ष नहीं होना चाहिए, अनुरणनात्मक, और उसमें क्या शक्ति है, स्वतो रंजयति श्रोतृचित्तम, श्रोताओं के जन का श्रोताओं के मन का, चित्त का रंजन करने की उसमें शक्ति होनी चाहिए, तभी तो वो संगीत के उपयोगी स्वर होगा। तो ऐसे संगीत के उपयोगी स्वर सात बताए हैं। अब कोई कहेगा ये अपने कैसे भी नाम दे दिए हैं, षड्ज, ऋषभ, गांधार, मध्यम, पंचम, धैवत, निषाद, ऐसा नहीं है। वो भी विशिष्ट अर्थ के साथ वो हमारे स्वरों को नाम दिए गए हैं। षड्ज को भी ये कहा है कि षण्णाम स्वराणाम जनक, बाकी के छह स्वरों का जनक ये षड्ज कैसे बनता है? जब तक।